Hi everyone, welcome to the new video about why share prices go up और डाउन। वेल, बहुत सारे लोगों का ये कंफ्यूजन रहता है कि क्यों जो कंपनी के शेयर्स होते हैं वो एक ही जगह पे स्टैग्नेंट नहीं रहते एंड वो हमेशा ऊपर नीचे मूव करते रहते हैं। वेल, इसके कुछ फैक्टर्स होते हैं एंड आज की वीडियो में हम वही फैक्टर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है डिमांड एंड सप्लाई, जिसके बेसिस पे पूरा शेयर मार्केट चलता है। एंड आप सबको मैं वापस से स्कूल टाइम में लेके जाने वाला हूं, जहां हम सभी ने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि डिमांड एंड सप्लाई क्या होता है। आपको बहुत ही सिंपल एग्जांपल के साथ बताऊंगा तो आपको एकदम समझ आ जाएगा। समर्स में गर्मी के टाइम पे लेमन का जो इंटेक है वो ज्यादा हो जाता है, because गर्मी बहुत ज्यादा होती है एंड लोग शिकंजी वगैरह ज्यादा बनाते हैं, ड्रिंक्स ज्यादा यूज होती हैं, जिसकी वजह से लेमन की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ जाती है समर टाइम पे। लेकिन उसकी जो सप्लाई है वो उतनी ही रहती है लिमिटेड, जिसकी वजह से क्या होता है, लेमन का जो प्राइस है जो आपको विंटर में दो रुपए का एक मिल रहा होता है, वही लेमन आपको समर टाइम में पांच रुपए का एक मिल रहा होता है। अगर आपने ये जो मैंने एग्जाम्पल बताया है, अगर आपने इसको समझ लिया, देन आपने डिमांड एंड सप्लाई के कॉन्सेप्ट को पूरा अच्छे से समझ लिया। बहुत ही ज्यादा बेसिक कॉन्सेप्ट होता है ये कि अगर कोई प्रोडक्ट की डिमांड ज्यादा होती है, बिकॉज सप्लाई तो इतनी ज्यादा इतनी नहीं बढ़ने वाली, सप्लाई उतनी ही रहती है, देन क्या होता है, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई इतनी ज्यादा नहीं बढ़ पाती, जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट का यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हो जाता है। एंड वहीं ऑन दी अदर हैंड अगर कोई प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाती है लेकिन सप्लाई उतनी ही है, मतलब सप्लाई ज्यादा हो गई as compare to demand, then वहां पे क्या होता है, प्रोडक्ट की प्राइस यहाँ पे कम हो जाती है। बस यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है डिमांड एंड सप्लाई का, एंड पूरी जो शेयर मार्केट है वो इसी कॉन्सेप्ट पे चलती है। सो एक बहुत सिंपल एग्जांपल, जहां पे गोल्ड अगर आप देखेंगे, गोल्ड भी एक मेटल है एंड कॉपर भी एक मेटल है, लेकिन गोल्ड की यहाँ पे डिमांड ज्यादा है, सप्लाई यहाँ पे कम है, जिसकी वजह से गोल्ड का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ता रहता है। लेकिन वहीं ऑन दी अदर हैंड अगर आप कॉपर का एग्जांपल लेंगे, कॉपर की यहाँ पे डिमांड इतनी ज्यादा नहीं है as compare to gold and supply यहाँ पे ज्यादा है, जिसकी वजह से कॉपर का प्राइस कम है as compare to the gold. Well, यहाँ पे सिर्फ डिमांड एंड सप्लाई के ही खेल होता है। अगर मान लो कुछ साल बाद गोल्ड की इतनी ज्यादा यहाँ पे डिमांड नहीं रहती, लेकिन कॉपर की डिमांड ज्यादा बढ़ जाती है as compare to gold, and supply तो इतनी है ना, सप्लाई बहुत ज्यादा नहीं बढ़ सकती। इससे क्या होगा, हो सकता है कि गोल्ड से ज्यादा प्राइस कॉपर का हो जाए। सो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जिस भी प्रोडक्ट की ज्यादा डिमांड होगी एंड सप्लाई कम होगी उसका प्राइस ज्यादा इंक्रीज होगा, एंड जिस भी प्रोडक्ट की डिमांड कम होगी, सप्लाई ज्यादा होगी, उसका प्राइस कम होगा। गोल्ड एंड कॉपर के एग्जांपल से आप बहुत ही आसानी से इसमें समझ सकते हैं।
सो Stock Market भी यही सिंपल प्रोसेस को फॉलो करता है, जहां पे अगर कोई एक कंपनी का शेयर है जिसकी डिमांड बहुत ज्यादा हाई है एंड उसकी सप्लाई तो लिमिटेड ही है ना, because जो कंपनी है उसने अपने जो नंबर ऑफ शेयर्स है वो लिमिटेड ही मार्केट में इशू किए हैं, इसकी वजह से क्या होता है उस शेयर का प्राइस इंक्रीज हो जाता है। वहीं अगर कोई ऐसी कंपनी है जिसका यहाँ पे डिमांड कम होती जा रही है लेकिन सप्लाई ज्यादा है, देन यहाँ पे जो उस शेयर का प्राइस है वो रिड्यूस हो जाता है। सो, यहाँ पे अगर आप बायर्स एंड सेलर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, सो अगर कोई यहाँ पे कंपनी के शेयर के लिए बायर बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा यहाँ पे लोग इंटरेस्टेड हैं कोई पर्टिकुलर शेयर को बाय करने के लिए, लेकिन वहीं जो सेलर है, जो बेचने वाले हैं वो बहुत कम है, इतने ज्यादा वो नहीं है, तो बायर्स यहाँ पे सरप्लस है as compare to sellers, then उस सिचुएशन में शेयर प्राइस यहाँ पे इंक्रीज होगा। और वहीं अगर एक दूसरी कंपनी है जिसका यहाँ पे बायर्स कम है एज कंपेयर टू सेलर, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो एक कंपनी के शेयर को यहाँ पे सेल करना चाहते हैं लेकिन मार्केट में उसका कोई बायर ही नहीं है, जिसकी वजह से क्या होता है सप्लाई यहाँ पे बहुत ज्यादा हो गई, डिमांड यहाँ पे कम है, जिसकी वजह से शेयर प्राइस यहाँ पे अपने आप यहाँ पे रिड्यूस होता जाएगा। यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है डिमांड एंड सप्लाई का, एंड बायर्स एंड सेलर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यही सिंपल इसमें एक्सप्लेनेशन रहता है। सो, यहाँ पे कुछ फैक्टर्स होते हैं जो इंपैक्ट करते हैं डिमांड एंड सप्लाई को। सो, यहाँ पे पहला है कंपनी रिलेटेड फैक्टर, जो सिर्फ कंपनी के रिलेटेड होते हैं। इसमें सबसे पहला यहाँ पे फैक्टर है लॉन्च ऑफ न्यू प्रोडक्ट। अगर कोई ऐसी कंपनी है जो अपना कोई एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पे लॉन्च करने वाली है, जिसकी वजह से यहाँ पे डिमांड इंक्रीज हो जाती है, सप्लाई उतनी है, जिसकी वजह से यहाँ पे शेयर प्राइस इंक्रीज होता है। अगर मैं आपको सिंपल से एग्जांपल दूं, जब रिलायंस ने अपना जियो यहाँ पे लॉन्च किया था, वेल, सभी इन्वेस्टर को सबको मालूम था कि ये बहुत ज्यादा अच्छा करने वाला है, बहुत सक्सेसफुल होने वाला है ये, जो इन्होंने जियो की सिम लॉन्च की थी, जिसकी वजह से क्या हुआ था, रिलायंस के शेयर की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, लेकिन सप्लाई तो उतनी ही लिमिटेड थी, जिसकी वजह से रिलायंस का शेयर काफी ज्यादा इंक्रीज हुआ था। दूसरा यहाँ पे पॉइंट है, अगर मान लो सीईओ या कोई वाइस प्रेसिडेंट या कोई हायर पोजीशन के बंदे ने अगर उस कंपनी से रिजाइन कर दिया, देन वो बहुत ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट देता है कंपनी पे, एंड इन्वेस्टर्स को लगता है कि हो सकता है आने वाले टाइम में कंपनी पे इफेक्ट हो, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हो सकता है, डिमांड थोड़ी रिड्यूस हो सकती है, सप्लाई ज्यादा है तो शेयर प्राइस यहाँ पे रिड्यूस हो सकता है। तीसरा यहाँ पे है कि अगर कंपनी पे कोई ऐसा लीगल केस हो जाता है जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को लगता है कि आने वाले टाइम में कंपनी पे यहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो सकती है, तो उस सिचुएशन में भी डिमांड यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगी, सप्लाई यहाँ पे उतनी है, डिमांड यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगी, जिसकी वजह से शेयर प्राइस यहाँ पे रिड्यूस हो सकता है। सो फोर्थ यहाँ पे फैक्टर है, अगर कंपनी कोई ऐसा नया प्रोजेक्ट लेती है जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को लगता है कि आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है कंपनी को, डिमांड अगेन इंक्रीज हो जाएगी, सप्लाई उतनी रहती है, जिसकी वजह से बायर ज्यादा है as compare to sellers, share price यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है।
सो, एक और यहाँ पे जो अलग फैक्टर है वो है इंडस्ट्री रिलेटेड फैक्टर। कुछ ऐसी सिचुएशंस आती है जब कुछ पर्टिकुलर इंडस्ट्री को ही वो अफेक्ट करती है। इसमें सबसे अच्छा एग्जांपल है कोविड का। जब यहाँ पे कोविड पैंडेमिक हुआ था, सिर्फ एक ही सेक्टर था जो बहुत ज्यादा अच्छा कर रहा था एंड बहुत ज्यादा बूम पे था, वो है फार्मा कंपनीज। सभी इन्वेस्टर्स को मालूम था कोविड के टाइम पे सिर्फ फार्मा की सारी यहाँ पे कंपनीज है जो बहुत ज्यादा अच्छा कर रही है, जिसकी वजह से डिमांड बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई थी, सप्लाई उतनी थी, जिसकी वजह से शेयर प्राइस बहुत ज्यादा इंक्रीज होते हैं सभी फार्मा की कंपनी शेयर्स के। एंड यहाँ पे दूसरा है if the government declares higher taxes on cigarettes and tobacco, then यहाँ पे आईटीसी की कंपनी को बहुत ज्यादा इफेक्ट होगा, बिकॉज सिगरेट एंड टोबैको का जो मेजर यहाँ पे प्रोडक्ट है वो आईटीसी ही डील करता है। एंड अगर टैक्सेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं देन डेफिनेटली यहाँ पे जो सिगरेट की डिमांड है उस पर थोड़ा सा इफेक्ट होगा, जिसकी वजह से आईटी के शेयर पे भी यहाँ पे थोड़ा सा इफेक्ट हो सकता है। एंड यहाँ पे तीसरी चीज है कि ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड क्या है। अगर ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड बुलिश है, जहां पे मार्केट ऊपर ही जानी है एंड सभी इन्वेस्टर्स यहाँ पे बुलिश है, मतलब सारी की सारी कंपनीज का यहाँ पे डिमांड ज्यादा है, सप्लाई उतनी है, देन यहाँ पे बाइंग आएगी, मतलब शेयर प्राइस इंक्रीज होगा। लेकिन वही अगर मार्केट बेरिश है, मार्केट में बहुत ज्यादा फियर है एंड सभी इन्वेस्टर्स को लगता है कि मार्केट यहाँ से और क्रैश कर सकती है, देन इसमें क्या होगा, डिमांड एकदम रिड्यूस हो जाएगी एंड सप्लाई ज्यादा होगी, मतलब सेलर्स यहाँ पे बहुत ज्यादा आ जाएंगे बिकॉज उनको मार्केट से एग्जिट करना है एंड बायर्स यहाँ पे कम रहेंगे। जो सेलर्स इंक्रीज हुए हैं उनके अगेंस्ट बायर इतने ज्यादा नहीं होते मार्केट में, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे प्राइस ड्रास्टिकली फॉल हो जाएगा। एंड ये भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रीजन होता है शेयर प्राइस का ऊपर या नीचे जाने का। सो, यही था सिंपल सा एक्सप्लेनेशन कि क्यों शेयर प्राइस एक्चुअली ऊपर या नीचे जाता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको याद रखना है वो है डिमांड एंड सप्लाई। हर चीज यहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे ही चलती है एंड जैसे जैसे डिमांड बढ़ेगी यहाँ पे प्राइस भी बढ़ेगा, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे डिमांड कम होगी, सप्लाई ज्यादा होगी, यहाँ पे प्राइस रिड्यूस होता जाएगा। इसके बारे में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will be happy to answer all your queries. So यही था आज की वीडियो के बारे में। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.